तो गाइस फानली सर्दिया आ चुकी है अगर आप भी अपने घर को गरम रखने के लिए बजट में रहते हुए एक अच्छा सा रूम हीटर ढूंड रहो तो आप बहुत ही सभी वीडियो पहुंचे हो आज हमारे पास है बजाज के तरफ से आने वाला उनका ब्लोवर तो अगर आप भी कुछ इस तरीके मशिन अगर खुद को खुद के घर के लिए बाई करना चाहते हैं ताकि आपको प्रॉपर टाइम रीडिंग और हुमिडिटी वगरा कितना वह कैल्कुलेट करने के लिए तो इन दोनों का लिंक आपको ब्स्क्राइब कर सकते हो चैनल प उन गिशे हैं प्रॉपर बॉक्स ने वहार है का दों इस तृड्ड के मार्क के सा थाया try का ब्रांडिंग है अ और ऑफ़ हमने हमने इसको इसको मंगवाय है कि अगली मुह थे श्लिड के जड़िया ऑपव तक इसको नदर में आल और एंड ziet सब्सक्राइब कर लाइब कर लीटेता है है इस उसे साइट में गालें लिए। यह तौप में वहम केशन करते जौए को कि अधर में अगर नीचे अगर को प्रोत चैन कहलेज sermon 有 motivo चाहते हो कि हवा जो है वो प्रॉपर एंगल पर तो वैसे केस में हैं यहां के तरफ कर यहां से करता है अगर आप इसको ब्लॉक कर दो तो वैसे कि इसमें आग लगने चांस तो दंगादी से गल्वारा इंलेट करें यहां से इबक्दम करते हैं के रिएव बत कि केवल के बिल्ट तो यहां पर भी आपको प्रपर आई सा घ् weights को ब को इस मों अमेंड भी तो आप को इसका भिछ वर यहां पर आपको होने का गरम का इसास हो सकता है यहां पर आपको इसका पावर रिटिंग मिल जाएगा 2000 उसमें आपको मैक्सम्पावर का कंजंप्शन होता है और चाहो तो आप इसको 2 मोड में स्विच कर सकते हो 1000W चाहे 2000W में जाधा ठेंड लग रहा है तो 2000W पर सुच कर सकते हो यहां पर आपको हॉल माप भी मिल जाता है इसके जिन्यून होने का एक निशानी आपको मिल जाता है ताकि आपको कोई करते हो तो शॉट्र करते हो कि इसमें आग लगने के चैंस भी जादा रहेंगा एक शूर कि आप इसको डिरेटली कहां पर करना अपना जो पावर प्लग है वहां पर आपको अपना जो सेटप था रेडी हो चुका है अभी मैं आपको प्रॉपर ट्रेस्ट करेंगे से बता दे जो आप फर्स्ट वाल स्विच को अन करोगे तो यह अन हो जाता है थंडी हवा यह फेकता है हलका सा हवा फेक एक ब्लोर टाइप में वार्म जब दूसरा वाल करोगे तो 1000 वार्ट यह था रूम को गरम करने कोशिश करेंगा जब आपके घर में थंड बहुत आदा हो तो वैस तो आपको एक क्लियर पिक्षे बादा चल रहा होगा बहुत जादा लाओड नहीं है मतलब जब सो होगे इसको रात में यूज करता तो बिल्कुल भी आपको डिस्टरबंस नहीं होगा जो स्प्लिट एसी रहता है उसे भी काफी कम नवाइस करता है तो आपको किसी भी तर हीटर के उपर में वो complete हो चुका है और दस मेंट मैंने इसको चलाके देखा जो मेरे कमरे का maximum temperature गया था वो 26.4 डिग्र तो मेरे कमरे का जब मैंने शुरू किया था उस वक्ष्वक्ट 21.2 डिग्री था तो दस मेरे चलाने के बात कर्यब पाँच ड़िग्री का आपके हाथ वगर गलती से भी कटने के चांसे नहीं रहेंगे जब यह मैंने चला रहा था तो दस मिट के बाद मैंने इस पर में हाथ वगर भी रखके देखा तो कहीं पर भी यह ओवर हीट नहीं होता हलका सा वाम रहता है डिफिनिटली इसमें कोई लगा हुए बट वह आप और ब्लोवर तैप वाले भी है तो इसके साथ इशू क्या ओता है कि अगर आपको फुल पैक करके बंद करके अपने कमरे को गरम करते हो तो वैसे कि इसमें आपके कमरे के नमी को और ऑक्सिजन को बहुत तेसे खत्म कर देता वैसा कि आपको चक्कर भगरा भी आ सकता है आप किसी टॉल वगरा को गीला करके अपने कमरे में कहीं पर टांग देना ताकि उसमें से कंटिनुसली नमी निकलता रहे और आपके कमरे में प्रॉपर नमी बना रहे तो फिर भी जुगाड़ वाली चीजें हो गई अगर आप थोड़ सा पुश कर सकते हो तो हैवल्स का एक और रहता है जब आप और उसको तो वह ऑईल गरम होता है और उसके बाद वह आसपास पूसा फिन लगे रहते हैं तो जो भी एयर कॉंटक्ट में आता है उसको वह गरम कर देता है और उसके आपके कमरे का किसी बीटरी की का ऑक्सिजन का डेपलेशन नहीं होता है नमी जो प्रस्पेक्टिव से देखरों मैं आपको हाली रेक्मेंड करूंगा कि आप हैवल्स वाले ओल बेस्ट रूम हिटर के साथ जाना अगर आपको इन तीनों का बेस्ट पालिंग आपको डिस्रेप्शन बॉक्स मिल जाएगा आप जाके वहां से बाई कर सकता हो खुद के